मस्कार, स्वागात है आप सभी का एक बार पुनाठ टार्ग तालोग ऑनलाइन इस्ट्यूट मैं, मैं गौरम नदैन्यन, कैसे हैं आप लोग? यूपी टी टी 2019 का रेजल्ट आचुका है और उमेद है कि रेजल्ट आपके एकोर्डिंग ही आया होगा, कई सारे लोगों ने संस्थान में फोन करके मैसेज के माध्यम से या पर्शनली जो लोग जुड़े हुए हैं उन्होंने माध्यम से किसी ना किसी माध्यम से ओगत करा चुकर अलगा है कि उनका टे टी पास हो गया है और उन्होंने आभार विक्त किया है आपको भी संस्तान की यूर से बहुत बहुत शुपकामना हैं आगाम में आने वाली परिच्छा जिसका नाम सुपर टेट है आपके के लिए एक चनौती पूर्ण होने वाली है और चनौती पूर्ण इसलिए होने वाली है क्योंकि इस परिक्षा में ऐसा माना जा रहा है कि श्लेवर्स वही रहेगा जो पिछली बार था और यह परिक्षा की तिथी या परिक्षा कब होने वाली है अभी इस पर थोड़ा सा अ जुनियर के पद सामिल किये गए और 26 और 4 मिला के हो जाते हैं लगवक 30,000 पद ठीक ना तो 30,000 पद आएंगे जुनियर और प्राइमरी को मिला कर और उस मेंसे एक विकैंसी एक पद आपको अपने लिए आरच्छित कर लेना है आपको किसी भी प्रकार की जैसे भी हमारे संथ से जो भी मदद की रिकॉर्मेंट होगी अब बताईएगा कहां फस रहे हैं कौन सा टॉपिक सांज में नहीं आ रहा है क्या हो रहा है पढ़ाई से संबंदित सारी की सारी व्यवस्थाएं हमारे संसान आपके संबंद में करेगा एक बिर्पार से फिर से आप लोगों को धन साहर नहीं जाने बाला अगर अभी तक मैं अपनी बात करूं तो मैंने इसके पिछले दो वीडियो में सौरी पिछले तीन वीडियो में मैंने आपको अच्छान देशांतर और प्रिथिवी की गतियों से अउगत कराया था आज एक नया टॉपिक है और यहां से प्रिष्ण प्रिथिवी की आंतरिक संरचना आईएगा तो प्रिथिवी की आंतरिक संरचना को समझने का कारी करते हैं और जब आगर आप प्रिथिवी की आंतरिक संरचना समझ जाएंगे तो यहां से आपके चार टॉपिक कंप्लीट होंगे प्रिथिवी की आंतरिक संरचना भूकंप जौलमकी और चट्टाने यहां से चार टॉपिक आपके कम्प्लीट हो जाएंगे भूगोल के तो देखेगा पिर्थिभी की आंत्रिक मतलब हम लोगों को पिर्थिभी के अंदर क्या उसका अध्यन करना है अब मा लिजेगा पिर्थिभी है तो हम पिर्थिभी के अंदर तो नहीं जा सकते तो इनका पिर्थिभी की आंत्रिक भागों का अध्यन की साधार पर किया गया कई सारे अध्यन बताए गए हैं बताएंगे थोड़ा सा पहले समझ लीजिएगा मान लीजिएगा इस परकार से हमारी पृत्वी है आपको अंदर देखना है अंदर क्या है suppose that करिएगा मान लीजिएगा यहाँ पर मैंने आपके लिए ऐसा एक केक बना दिया अब उपर से आप देख रहा है मान लीजिएगा इस परकार से केक है आप उपर से देख रहा है तो मान लीजिएगा इस चॉकलेटी केक है आपको चॉकलेट कलर उपर देख रहा है कि आप बता सकते हैं कि उस चॉकलेट कलर के नीचे क्या है उसके नीचे कौन सा रंग है उसके नीचे कौन सी परत है नहीं बता सकते कैसे बताएंगे हम एक चाकू लेंगे चाकू से ऐसे दो चाप लगाएंगे और बीच वाले भाग को क्या कर लेंगे खीच लेंगे उसी प्रकार हमने क्या किया माली जी का प्रिथवी है हमने दो चाप यहां से लगाए और एक भाग यहां से खीच लिया और जब एक भाग खीच लिया तो उसे हम देख लेंगे कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौ परतों में विभाजित किया गया किदने परतों में विभाजित कर दिया गया प्रिथिवी को तीन आंतिक परतों में विभाजित किया गया जो सबसे उपर वाली परत है इसको एक नाम दे दिया गया और नाम दे दिया गया क्रश्ट क्या नाम दे दिया गया इस वाली परत को नाम दे दिया गया और इसको नाम दे दिया गया कोर तो क्रश्ट अमर दनु है तीन परते नोत ही ठीक ना जो आप कैसे कैसे वररगी करना हुगा मैं सब कुस्पें आप साथ olursession भीडियो की दार समझाइ यहाँ पर सबसे उपर हम और आप है यानि यहाँ पर हमारा धरातल है यहाँ पर क्या है तो यहाँ पर हमारा धरातल है परबत पठार मैदान यहाँ पर हम और आप है इस प्रकार से हम बना लिया यह हमारा क्या है यहाँ पर हमारा धरातल है किया यहां पर धरागतल के निचे यहां पर यह हमारा सेंटर है प्रितिवी का केंद है इसी प्रिकार का मांचित्र यह डाइग्राम हमने यह लिया है देखेगा यह हमारी प्रितिवी है इस प्रकार से हमने एक काट इसकी काट लिया और इस प्रकार से दिखाय जा रहा है देखीगा जो प्रितिवी की उपरी परत है जिसको red color से बनाया गया है इसका नाम है crushed ये वाली जो परत है इसका नाम है mental और जो yellow color से सबसे नीचे बनाया गया है इस को नाम दे दिया गया यहां से लेकर पूरा ए वाला भाग इस पूरे भाग को क्या नाम दे दिया गया क्रश्ट इस पूरे भाग को क्या नाम दे दिया गया क्रश्ट इस पूरे भाग को क्या नाम दे दिया गया क्रश्ट इस पूरे भाग को क्या नाम दे दिया गया तो Crust Mental or Core हिंदी में बोलते हैं भूपरपरटी यानि Crust उसका Mentल को बोलते हैं प्रवार और को बोलते हैं अंतरतम, क्या बोलते हैं कूर को और कूर को बोल देते हैं अंतरतम ठीक ना समझेगा होता क्या है कि पृथिवी की जो यहां से लेकर यहां तक की दूरी है यहां से यहां तक की जो दूरी है वो लगवग 6,371 किलोमीटर है कितनी है? 6,371 किलोमीटर चूँकि पृथिवी गोल है और गोल होने कारण सता इससे लेकर यहां तक इस पूरी के पूरी को इसको रेडियस मान लिया जाता है और थारत यह पृथिवी के क्या हो जाती है यह पृथिवी की तरिज्य हो जाती है पृथिवी की क्या हो जाती है पृथिवी की तरिज्य हो जाती है ठीक ना यहां से लेकर एक क्रश्ट है और यहां पर तीन लाइनिंग है जो मैंने एलो कलर से बनाई हुई है इस ए वाली लाइन जो है एलो कलर से जो यहां बनाई हुई है यह क्रश्ट को किस से अलग कर देती है या क्रिष्ट को अलग करती है mental से और यहाँ पर एक line मनाई है mental को अलग करती है core से इस वाली परत का नाम क्या है तो मोहो आसांतत या आसांबद्धता भी बोलते हैं इंगलेस में discountinity क्या नाम दिया जाता है इसको एक नाम दे दिया जाता है और नाम दे दिया गया मोहो discountinity मोहो रिविक नाम के व्यक्ति थे विज्यानिक थे उन्होंने क्रेश्ट को mentor से अलग करने वाली संदचना को खोजा इसलिए उनकी आधार पर इसका नाम रख दिया गया यहाँ पर जो संदचना है इसका नाम है गुटन वर्ग गुटन वर्ग डिसकाउंट निटी आसांतत हला मैं यह आसांतत तो छोटा सब्ध है इसको आसंबद्धता कहते हैं क्या होती मैं अभी आपको समझा दूँगा उसके बाद एक कोर जो है कोर के बीचो बीच एक लाइन और है और यह जो लाइन है कोर के लेहमन आसांतत तो लेहमन आसांतत तो तो लेहमन आसांतत तो क्या करती है कोर को दो भागों माट रही है उपर वाला अपर कोर नीचे वाला लोवर कोर गोटन वर्ग क्या कर रहा है गोटन वर कोर को मैंटल से अलग कर रहा है जबकि मोहो क्या कर रहा है मोहो क्रश को मैंट टनल से अलग कर रहा है, समझ एगा और अच्छे समझ एगा चीज़ों को किस प्हल कलर कर पैन ले लो चलिए। वाइट कलर कर ले लेता हूं मैं। ए जो क्रष्ट है, एक लाइन होती है से क्रश्ट को दो भागों बाट देती है एक क्रश्ट को दो भागों माट रही है उपर वाला जो हो गया उपर वाला हमारा हो गया अपर क्रश्ट और नीचे वाला कौन सा हो गया तो नीचे वाला हमारा हो गया लोवर क्रश्ट अपर क्रश्ट और कौन सा क्रश्ट लोवर क्रश्ट और जो वाइट कलर से लाइन बना एक स्राइय है इस लाइन का नाम क्या है कोनो रोड को नो रोर आ मत को अ समत साइस कोwan केено कोज़ पर इसके बार मैंटल जो है मेंटल को भी एक लाइन होती है जो मेंटल पर देती है इसको मेंटल को दो भागों माड़ती है मेंटल को कौंगा से दो भागों माठती है। या इसแ пл 확인 करसे देख जिए है। तो जो राज लाएं यहां पर इसका नाम है रिपीकती रिपीकुर्टी आसानत्त क्या नामीस रिपीक आसानत्त तो रिपीकिटस तो मेंटल को दो भागों आठती उपर वाले को नाम दे दिया गया अपर मेंटल और नीचे वाले को नाम दे दिया गया लोवर मेंटल क्या नाम दे दिया गया लोवर मेंटल या क्रेश्ट है लोवर मेंटल ठीक ना मेंटल ठीक ना उसके बाद लेहमा ने इसने भी कोर को दो बागों माटा ऊपर वाली को अपर कोर और नीचे वाली को क्या नाम दे दिया गया नीचे वाली को नाम दे दिया गया लोवर कोर अपर कोर और नीचे वाली को क्या नाम दे थीकर न, एह होती हैं, यहाँ पर परते हैं, ठीक न, अब मैं एक diagram और मरर बनाउंगा, बाद में बना दूनगा, पहले समझेगा, याणि उपर से लेकर यलो वालो तक, ठीक न, उपर से लेकर कहां तक, ऊपर से लेकर यलो तक का, इसको हम यहाँ से इसको अभी मिटा देते ह वाला जो लिखे हैं यहां उपर क्रेश्ट से लेकर और पूरा क्रेश्ट का जो भाग होता है यह लगभग लगभग यहां से 30 किलो मीटर तक का छेतर होता है तो यहां से 30 किलो मीटर का छेतर होता है और यहां से लेकर यानि मोहों से लेकर गुटनवर्ग तक का छेतर होता है यह लगभग लगभग एक्यावन सो किलोमीटर का होता है लगभग लगभग कितने किलोमीटर का होता है तो लगभग लगभग सरी उन्तीस सो किलोमीटर का होता है लगभग कितने किलोमीटर का होता है तो लगभग यह हो जाता है उन्तीस सो किलोमीटर का यहां से लेकर यहां तक यह उन्तीस सो किलो मीटर का छेतर हो गया और उन्तीस सो तो पूरी कितना ही है हाइट यहां से यहां तक तो यहां से यहां तक पूरा मतलब यहां से यहां तक 6,371 है और 6,371 में से अगर उन्तीस सो और तीस को माइनस करेंगे तो लगवग लगवग तो यहां से यहां से लेकर और यहां तक तो यहां से यहां तक की आईटी लगवा कितनी है तो लगवा कितनी है तो लगवा कितनी है टोटल कितनी है टोटल 6,371 किलोमीटर है इतनी यहां रखना ठीक ना कई वार पूछ लेता है कि धरातल से कितनी किलोमीटर तक करिश्ट का विस्तार पाए जाता है तो धरातल से जहाँ पर हमें यहां से 30 किलो मीटर तख 30 किलो उसके बाद गोटानवर्ग से लेकर प्रिथिवी के केंदर तक यानि लगबा 5100 km तक क्या होता है? 5100 km तक कोर होता है, ठीक ना? अगला समझेगा, उपरी क्रेश्ट, ये पूरा का पूरा क्रेश्ट और उपरी मेंटर, ठीक ना? इसको मैं दूसरे एक पेज में और बनाऊंगा, माल लिजेगा इस प्रकार से हैं, या तीन ऐसी सनरचना, दो सनरचना है मना दी मैंने, ठीक ना? इसका नाम क्या हो गया? इसका नाम हो गया क्रश्ट और एवाली संदचना का नाम क्या है? तो इस वाली संदचना का नाम है मोहो आसांतत्त का नाम है मोहो आसांतत और यहाँ पर एक संदचना है जिसका नाम है कॉनरोड कॉनरोड आसांतत्त ठीक ना यहां पर एक और सनरचना है ठीक ना यहां पर एक और सनरचना है और और सनरचना लिखने के पहले यहां क्रेश्ट के बाद एक कौन सा च्छेतर है तो इंटल है में टी एली और यहाँ पर जो सनरचना है इस सनरचना का नाम क्या बताए थे अभी आपको रेपटी ठीक ना तो अच्छे समझेगा तो पूरा का पूरा क्रेश्ट यानि ए पूरा च्छेतर यहां से लेकर यहां तक का पूरा का पूरा क्रेश्ट और उपरी मेंटल अगर यह रेपटी आसांतत है तो उपर वाला अपर मेंटल और नीचे वाल लोर मेंटल यानि यह वाला च्छेतर तो इस वाली च्छेतर की बात हो गई इसको मैं ऐसे कर देता हूँ इस वाली च्छेतर की बात हो गई सताय से ले S-P-H-E-R-E Lithosphere English में क्या नाम दे दिया गया Lithosphere कई बार पूछा जाता है स्थल मंडल के अंतरगत कौन कौन सी सरचनाय सामिल है तो स्थल मंडल के अंतरगत पूरा का पूरा क्रेश्ट और उपरी भाग का mental इस्तित है पूरा का पूरा क्रेश्ट और अपर mental से किसका निर्माण हो जाता है निर्माण हो जाता है स्थल मंडल का ठीक ना अच्छे समझीगा किसका निर्माण हो जाता है किसका निर्माण हो जाता है स्थल मंडल का निर्माण हो जाता है अब अगर स्थल मंडल को हम विभाजित करें तो यहाँ पर दो सब्ध हैं एक है लीथो और दूसरा है इस्पियर एक है लीथो और दूसरा क्या है दूसरा इस्पियर तो लीथो का आर्थ होता है चटान लीथो का आर्थ होता है चटान और इस्पियर का आर्थ होता है मंडल अर्थार्थ चटानों से मिलकर जो मंडल बनत क्या पाएं जाती है वापर चटाने पाएं जाती है और चटाने कैसी होती है ठोस होती है द्राव होती है या गैस होती है तो चटान कैसी होती है बाबु मेरे तो चटान होती है ठोस तो चटान ठोस होती है अर्थार्थ ये पूरा का पूरा क्राइश्ट और उपरी मेंटल का वर छेतर जो है वो कैसे प्रकार की स्चनरचना से निरमित है वह थोस है वहाँपर कैसे प्धान पाये जा रहे है थोस अवस्था में हो आपिशली अब देखेगा हूज इस सब जो को समय लेते हैं पहले आसांतत्त तो क्या होता है शर आसांतत तो बाबु होता है यहां पर एक नदी प्रवायत हो रही हुए और यहां पर जो नदी प्रवाहित हो नदी का नाम क्या है इस नदी का नाम है यमना तो यह बताएं यमना का जो पानी होगा यमना का जो जल होगा इसकी विसेश्थाएं अलग प्रकार क्यों होगी इसकी विसेश्थाएं अलग होगी और जो गंगा होगा गंगा नदी है इसके जल की विसेश्थाएं इसके जल की विसेष्टा है अलग होंगी लेकिन जहां पर दौनों मिल रहे हैं जहां पर दौनों मिल रहे हैं अर्थार जहां पर नदियों का संगम है यहां पर जो जल होगा यहां पर कुछ विसेष्टा है गंगा के जल कीवी पाए जाएंगी और कुछ विसेष्टा है गंगा के जल से मैंने बनाया है ConradoD या More जो ये वाला छेत्र More किस किस के बीच में Crust और Mental तो यहां पर कुछ विस्विस्था की भी पायाएंगी और कुछ विस्था किस की पायाएंगी Mental की भी पायाएंगी एक उतन्वर्ग है उपैर है Mental और नीचे है क्या नीचे है Core जी कि पाई जाएगी तो कर ना इतनी बात हो गई चलेए अब हमने बताया कि क्रैश्ट और उपरी मेंटला जो भाग होता है उसको स्थल मंदल कहते हैं जो तो चटानों से निर्मन्डल और चटाने कैसी हो ती चटाने ठोस होती है मतलब क्रश्ट का जो भाग है और साती सा जो मेंटल का भाग है उपरी मेंटल का भाग वह किस से निर्मित है वह ठोस से निर्मित है किस से निर्मित है ठोस से निर्मित है अब पिर्थिभी के अंदर क इसका पता लगाने के लिए हमने कई सारे एक्सपेरिमेंट किये और उन सभी एक्सपेरिमेंटों में भूकम्पी तरंगों के अधार पर किये गए अध्यन सरवादिक प्रमानित हैं। तरंग के अधार पर करेंगे। किसके अधार पर करेंगे। भूकम्प तरंग के अधार पर करते हैं। प्रात्मिक तरंग की विशेष्टा ये होती है। प्रात्मिक तरंग जो है तीनों माध्यम में चल सकती है। तीनों माध्यम में गमन कर सकती है। जबकि दुतियक तरंग जो यहाँ पर है दुतियक तरंग की विशेष्टा ये होती है। दुतियक तरंग के वर ठोस माध्यम में चलती है। किस माध्यम में चलती है? के वर ठोस माध्यम में गमन करती है। के वर ठोस माध्यम में गमन करती है। तो जब पी तरंग गुजारी गई। तो पी तरंग है क्रेश्ट में भी चली, mental में भी चली, और core में लिए इनकी गति है। यानि जो तरंग है वो तीनों माध्यम से वुकर गुजर गई। यह जो तरंगे हैं पी यह तीनों संस्तरों या तीनों मंडल से होता हुए गुजर गई अर्थार्थ यह पत चला यह तो यहाँ पर ठोस है या द्रव है या गैस है तीनों जगा ठोस भी हो सकता है द्रव भी हो सकता है गैस भी हो सकता है ठीकना उसके बाद दुतियक तरंगे को गुजारा गया तो दुतियक तरंगे जब यहां से गुजारी गई तो दुतियक तरंगे वाइट कलर के पैंस बना रहे हैं ऐस तरंगे जब यहां से गुजारी गई तो ऐस तरंगे प्राथिमिक में तो चली या क्रेश्ट में तो इनकी गती हुई क्रेश्ट के बाद mental में भी इनकी गती हुई mental के बाद उपर वाले कोर में इनकी गती नहीं हुई लेकिन निचले कोर यानि lower कोर में फिर से इनकी गती हुई lower कोर में फिर से इनकी गती हुई मतलब कि ऐस तरंग जो केवल ठोस मात्यम में चलती है उनको क्रेश्ट में देखा गया मेंटल में देखा गया और लोवर कोर में देखा गया अर्थार्थ अपर कोर में इनको नहीं देखा गया अपर कोर में इनको नहीं देखा गया अपर कोर में नहीं देखा गया या तो वो ठोस अवस्था में है या फिर वो किस अवस्था में है या फिर वो द्रव अवस्था में है ठीक ना अच्छे समझेगा ठीक ना यह तो ठोस अवस्था में हो सकते हैं या द्रव अवस्था में हो सकते हैं यह पता चल गया हमें उपर के दोनों मंडल यानि के तीन अबस्ताइं होती है ठोस दिर्व और गैस अगर पूछा जा सबसे जान्दा इस्थान कौन गेरती है तो सबसे जान्दा इस्थान गेरती है गैस यानि गैस इस्थान गेरती है और गैस इस्थान गेरीगी तो गैस के लिए क्या होना आवश्क है गैस के लिए आयतन का हो नावशक है लेकिन हम जानते हैं कि प्रित्वी ठोस है यारी प्रित्वी पिंडों से निर्मेत है चटानों से निर्मेत है और चटाने एक दूसरे से चिपकी होई है जब चटान एक दूसरे से चिपकी होई होई होगी तो क्या वहाँ पर ठोस में गैस पाए जाएगी तो वहाँ पर गैस नहीं पाए जाएगी मतलब ठोस भी नहीं है और गैस भी नहीं है तो है कब यह तो बचा हमारा द्रव तो कहा गया कि प्रिथवी के जो अपर कूर है वह अपर द्रव होगा फिर कहा गया कि द्रव के लिए भी इस्थान चाहिए द्रव भी इस्थान घेरता है और द्रव इस्थान घेरता है और द्रव तभी रह पाएगा जब बीच में स्पेस होगा बीच में क्या होगा आयतन होगा जब की बात यह है कि उपर व ठोस तो हो नहीं सकता था द्रव या गैस होना चाहिए था गैस हो नहीं सकती बचा द्रव और द्रव को भी मैंने बता दिया कि द्रव नहीं हो सकता तो भाई यह होगा क्या द्रव ही होगा अंदर की परत में यहां पर द्रव ही है लेकिन इस पेस ना होने के कारण यहां के प उस सवस्था में परवर्तित होगा है, ठीक ना? समझेगे इसको, ठीक ना? अब समझेगा, इतनी मात होगी क्लियर? इसे में हम आभी आपको और समझाते हैं, तो अंदर या तो ठोस द्रव होना चाहिए था गैस, गैस इसली नहीं है क्योंकि आता नहीं है, और द्रव भी इस परतों में जाते हैं, जैसे जैसे हम प्रित्वी के अंदर की परतों में जाते हैं, तापान में विर्द्धी होती है, आप प्रित्वी के धरातल के अंदर की परतों में जाईगा, तापान में विर्द्धी होगी, और लग भग 32 मीटर की गहराई में जाने पर, 32 मीटर की ग अंदर की परतों में जाने पर भी प्रेसर में भी बृद्धी होती है क्योंकि प्रतेक उपर वाली चटान नीचे वाली चटान पर क्याद कर रही है दबाब डालती है इसलिए जो केंद्र है इस केंद्र पर उपर के सभी पिंडों का दबाब पढ़ता है और सबी पिन्नों का दवा पढ़ने के कारण ही यहां पर बीच का स्पेस क्या हो गया है बीच का स्पेस खत्म हो गया ठीक ना तो ताप और दाप उसके बाद अंदर की परतों में जाने पर घनत में भी बृद्धी होती है अंदर की पर्तों में जाने पार जो density है उसमें भी वृद्धी होती है और density में वृद्धी होने कारण भी बताया गया density में वृद्धी होने के तीने region बताए गए हैं तीने region बताए गए हैं और बताए गए कि density में यानि घनत्तों में इसलिए वृद्धी हो रही है क्योंकि उपर वाले पर्तों में यानि क्रश्ट में और मेंटल में हलके घनपतो वाली धातुएं पाएं जा रही है और कोर में जो है वो भारी घनपतो वाली धातुएं पाएं जा रही है ठीक ना उसके बाद स्वेश नाम का एक बैज्ञानिक आया स्वेश महोदय स्वेश महोदय के द्वारा पिर्थिवी की आंत्रिक संरचना का अध्यान किया गया और उन्होंने बताया कि जो सबसे उपरी परत है अर्थार जो क्रेश्ट है मैं और बड़ा बना देता हूं इरोंने बताया कि जो पिर्थिवी की सबसे उपरी परत है जो पृतिवी की सबसे उपनी परत है यानि जो क्रेश्ट है C-R-U-S-T क्रेश्ट है इसमें सिल्का और सिल्का के साथ-साथ ऐल्मूनियम पाया जाता है उन्होंने बताया कि जो निचली दूसरी परत है मेंटल M-E-N-T-L-E मेंटल में सिल्का के साथ-साथ क्या पाया जाता है इल्मूनियम इसलिए सियाल कहते है और नीचे वाली परत जो है इसमें निकल और निकल के साथ-साथ आइरन पाया जाता है जिसको कोर कहा जाता है क्या कहा जाता है इसको कोर तो कोर में निकल और आइरन सी का मनलब सिलका है और सी मा क्या कहते हैं सी मा तो यहाँ पर एसाई कार्थ सिलका है और एमे कार्थ मैंगनीसियम हाला में मैंगनीसियम का जो सिंबल होता है वो एम जी होता है लेकिन यहाँ पर सेंटेस मनाने के लिए एसाई एम ए लिखा है क्या लिखा है एसाई एम ए बास्तों में देखा जाए तो हलकी धातुएं हैं जबकि निकल और आइरन जो है वो भारी धातुएं हैं निकल और आइरन कैसी धातुएं हैं तो निकल और आइरन भारी धातुएं हैं अर्थार्थ पिर्थिवी के केंद्र में भारी धातुएं होने के कारण ही पिर्थिवी क भूकंपिये तरंग की गती का सीधा संबन्द होता है पदार्थ के घनत्व से भूकंपिये तरंग की गती बी अदिखोगी और भूकंपिये तरंग की का सीधा संबन्द होता है पदार्थ के घनत्व अदिक होगा तो भूकम पिये तरंग की गती भी अधिक होगी और का गया पदाज का घन पियादी कम है तो भूकम पिये तरंग की गती भी कम है जब यहां से प्रिथवी के केंदर से यहां धरातल से जब केंदर की ओर तरंगें गुजारी गई तो देखा गया कि इन तरंगों में अचानक से ब गती सबसे अधिक हो गई मतलब कोर में अगर गती सबसे अधिक हो गई गती सबसे अधिक हो गई भू भूकम्पी तरंगों बिदाखं़ में विर्धि आے एक इस आधार पर कह दिया गया कि पृतिवी के अंदर जो है वो अधे घंत वाली धातूएं है या भुकमपी तरंगों की याँ पर गती में भी बिर्धी हुई इस कारण भी इससे दो गया है कि याँ पर अधे घंत वाली धातूएं तीसरी बात बताया गया कि घनत्तों का फॉर्मूला होता है D upon M, D बरावर M upon V, D का मनलब डेंसिटी है, M का आर्थ मास है और V का आर्थ बॉल्यूम है, यानि घनत्तों बरावर होता है द्रमान वटे आयतन, अब चाहे पृत्वी के उपर रहिएगा, यानि करेश्ट बाग मे चाहा मैंटल में रहिए, चाहा केज में रहिएगा, द्रमान तो भहिए बरावर रहेगा, तो द्रमान को अगर हम कॉंस्टेंट माल लें, तो घनत्तों का बिपरीत संबंद हो जाता है आयतन से, अर्थार्थ कहने का मतलब यह है, कि अधी आयतन बढ़ेगा, तो घनत्तों बढ़ेगा, यही बात हो ही, और अभी अभी मैंने बताया कि प्रिथिवी के अंदर के भागों में इस्पेस नहीं है, इस्पेस नहीं मतलब आयतन नहीं है, तो अगर आयतन कम है, प्रिथिवी के अंदर आयतन नहीं है, मतलब यहां का घनत क्या होना चाहिए, यहां का घनत क्रिष्ट अगर हम क्रिष्ट के घंट की बात करें तो यहां पर लगबग 2.7 ग्राम 30 cm क्योंकर यहां पर घंट होता है सीमा की बात करें तो यहां का घंट लगबग 4.7 ग्राम 30 cm की होता है और अगर हम कोर की बात करते हैं तो कोर का जो घंट तो होता है वो लगबग लगबग होता है गहरा कोर का जो गहनत होता है वो लगबग होता है गहरा ग्राम प्रती सेम्टी मीटर क्यों भाईया गहनत की जो काई होती है वो ग्राम प्रती सेम्टी मीटर क्यों होती है तो आप देख रहे हैं ऊपर कितना है दो दिसमलब साथ फिर कितना है तरह चार दिस प्रेंस आते हैं तो हम अगर आपसे ऐसा बोल दें कि प्रिफिभी की बता है प्रिफिभी का घंट तो कितना है तो यह प्रिफिभी का घंट तो कितना है तो यह यह याद रखना है प्रिफिभी का घंट तो जो होता है वो 5.5 ग्राम प्रती सेम्टी मीटर क्यों है प्रिफिभी का घंट तो कितना है तो प्रिफिभी का घंट 5.5 ग्राम प्रती सेम्टी मीटर क्यों होता है ठीक ना अउसत इसली निकालते हैं क्योंकि यहां पर डि चियाल इसको सीमा और इसको निफिक का आगया अब समझीगा प्रिति बी चुम्मक की भाती इसली είख बोहार करती है कियुकि प्रिति बी के केंद्र में आदि घंट वाली धातू निकल है और nickel के साथ iron है और nickel और iron जो होते हैं वो क्या होते हैं चुम्म की यह पदार्थ होते हैं ठीक ना अब देख़िएगा एक question पूछा जाता है कि पृतिवी की सतै पर सतै का मतलब या पर हम और आप हैं सतै का मतलब सबसे उपर वाला भाग सतै का मतलब ये वाला आप पर तो पूचा जाता है पृतिभी के सबसे पृतिभी की सताए पर वो खणिश पूछ सिल्का और अगर यही कुष्ण वो ऐसे पूंच लेता पिर्थिभी की सताय पर कौन सा तत्त सरवादिक मात्रा पाए जाता है अगर तत्त पूंचेगा तो आप क्या बताएंगे ऑक्सीजन और अगर खनिच पूंचेगा तो क्या बताएंगे तो बताएंगे हम सिल्का खनिच है कहाँ पर दिर्व हैं कहाँ पर गयास है हमें इस बात का देन किया देखेए गाँ जो हमने आपको समझाया है यहां से लेकर क्रश्ट का जो छेतर होता है लगभग लगभग 0-100 लिए हम ने आपको बतायाँ था जैसे जैसे जब तरंग अंदर जाती है, तो यहाँ पर liquid, लेकुड का घनट तो कम होता और toze का घनट तदेख होता है, तो liquid वाले चितर में क्या आती है, Lqui-ट वाले चितर में तरंग की गति में कमी आती है, लेकिन जैसे वह core में पहुँचती है, अचानक से उसकी जो भूकम के तरंग है उसकी गती में बृद्धी हो जाती है इसका मतलब पता चल जाता हमें कि कोर में क्या है कोर में ठोस पदार्थ है जबकि उपर वाले भाग में लिकुड है लेकिन वहां पर भी आयतन्दा होनी कारण जबर फीड़ेक दीजेगा और एक वात याद रखेगा आप जितना टीचर को जितना टीचर को आप सपोर्ट करेंगे टीचर आपके लिए उतने से अच्छे से कार करने के लिए वो तयार रहेगा हमें सा ठीक ना नीचे स्क्रॉलिंग में नमबर चल रहे हैं आप किसी भी बैच मैड भी सा लेना चाहें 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 वो सुपर टैट हो चाहें खंड सिक्छाथकारी हो चाहें PCS का प्री बैच हो या PCS का मैंस बैच हो नीचे स्क्रॉलिंग में नमबर चल रहे हैं आप वहां पर आके ह हमारे यहां entry ले सकते हैं ठीक ना entry message भेज दीजेगा और साथ ही साथ super tech में तीटी में जिनका हो गया है उनको सुपकामना है और super tech के लिए आईएगा हम से जुड़िएगा और हमारे साथ जिस परकार हम महनत करते हैं उसी परकार महनत रखिएगा मैनत कीजेगा और निश्चेत रूप से आपको क्या मिल जाएगी निश्चेत रूप से आपको सब भलता मिल जाएगी ठीक है मतरो तो आज यहीं रखते हैं इसके आंगे मिलते हैं नेक्ट वीडियो में ठीक है ठेंक्यू